बिस्मिल्ला रुख्मानी रहीम गुजाती किचन में आप सब को हुश आमदीद तो उमीद करती हूं आप सब लोग अपने गरू में खुश और अबाद हैं आपको अपने गरू में बच्चों के साथ खुश और अबाद रखें आमीन सुमामीन तो चलिए आज मैं अपने इन ग्रेडियों बता देती हूं इधर मैंने ले लिए 10-12 दद सुरक गोर मिच्चे इधर मैंने ब्लैक मिच्च ले लिए जो के 8-9 दद है चार मैंने लोंग ले लिए हैं दो दाचीनी स्टिक्स हैं एक ब्रॉणी राची है हाफ टेब स्पून मैंने ले लिए जीरा दो मै आइक मसाली जाएंगे बाकी के जो पीछनी के बाद मैं डालूंगी वह पीर मैं आपको बार में बताओंगी तो इधर ही चार मैंने हरी मिच्चे ले लिए जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है तू टेबस्पून ही अद्रक है कुटा हो टू टेबस्पून ही लसन है तो तो आज हम बोटी के शामी कबाब बनाेंगे तो इसके साथ ही 1 क participating मैंने डाल मूँम ले लिए छिल्के वाली क्योंकि हमें बीडर क्योंकि हमने हरी बॉरे शामी कबाब बनाने है तो इसमें मैं यूज गरूंगी जो कि छिलके वाला, यह छिलके हम उतारेंगे नहीं, छिलके के साथ हम इसे बॉस touring करेंगे साथ इधर हल्दी ले रे हूँ हाफ टेबर स्पून में ले रे हूँ हल्दी हल्दी में ज्यादा नहीं डालूगी, हल्दी ज्यादा तो पर इसका करण चेंज हो जाएगा हम लें बनाने हैं हरे बरे कबाब तो मैंने इसलिए हल्दी काम डाली है ताकि इसका कलर हरा हरा नजर आए फिर हल्दी जाता होगी तो फिर उसका कलर चेंज हो जाएगा इधर मैंने टू टेबर स्पून सॉल्ट लिया यह अपने टेस्ट के कॉर्डिंग लेना है तो चलिए बिसमिला पड़ के अपनी रेसिपी हम करते हैं स्टार्ट तो सबसे पहले मैंने एक कुकर ले लिया इधर मैंने गोश्ट डाल दिया है साथ ही में इसने डाल दोगी डाल इपानी मैंने पहले 2-3 दफह दोगे के सगी ला हिंठा कि आदा गेंडा पहले तो अब की सारा पानी मैंने इससका निकालके तो झोड़ा बात नहीं है तो चलिए सारे इसमें में डाल दूंगी सब्सक्राइब डालूंगी हरी मिर्च लेसन अध्रक खूटा हुआ और प्याज साती हमने सारे स्पाइसी जैड कर देने हैं जो के सुरक मिर्च है तेज पात है जीरा है लोंग है दाल चीनी है और साती ब्राउन वाली इलाइची है तो इसके साथ हल्दी डाल दूंगी नमक डाल दूंगी सुरक मिर्च का पाउडर डाल दूंगी तो इसमें पानी डालूंगी तक्रेपण दो ग्लास के ग्रीम पानी डालूंगी इतना काफी है क्योंकि मैंने इसे स्टीम देनी है तो अब स्टीम देनी है तो फिर आपको कम भी पानी जो है एड करना पड़ेगा इसे मैं कर लूंगी मिक्स अब इसे हम पांच मिन पकाएंगे लो फ्लेम पे और फिर में बाद में इसे स्टीन कर लूँगी इसे मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी पानी बिल्कुल हमने थोड़ा डालना है तो चलिए फ्लेम में आन करती हूं तो इसे मैं पांच मिन पकाऊंगी कवर करके तो फिर में इसे स्टीम दूँगी इसे मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी पानी बिल्कुल हमने थोड़ा डालना है तो चलिए फ्लेम में आन करती हूं तो इसे मैं पांच मिन पकाऊंगी कवर करके तो फिर में इसे स्टीम दूँगी दस मित होगया में इसे पका रही हूं तो फानी भी थोड़ा सा है तो मैं आप इसे देती हूं स्टीम मैंने देनी है पांच से छे मिन आप अज़गा अज़गा कर लिया है तो अब मैं इसे पहले चापर में चाप करूँगी और फिर मैं आपको साथ साथ बताऊंगी कि मैंने और क्या-क्या चीज एट करनी है तो अभी मैं इसे चापर में चाप कर लूगी बाकी वाला भी मैंने चापर में डाल के तो अब मैं इसे चाप कर लूगी तो यह सारे मसाले थे ना जो वाले कडी पता और यह लूग व्गैरा तालचीन इन माई निकाल लिया तो शौँमे में दाल रही हूं शुका डणिया और वन टेब स्पून ही में डाल रही हूं गर्म साला मिक्चे की पर्फेक्ट है शामीख पाबु के मीक्सर की नमक आम तो वन टेबस में नमक डालूंगी तो फिर बिल्गूल ठीक हो जाएगा और मुंठी बाँ के मैं अरा दनिया ले रही हूं और मुंठी बार के मैं पुद् September कर दिया तो बी में दो किदा calling वी साथ ही एक की का टुकरा रिका ले लिए जिसे में इसल Ouais जिसे माने बड़ी काट लिया साथी कि मिक्चे डाल दूंगे हरादनिया डाल देंगे अच्छा जी हाथ मैंने दोल लिए तो और मैं इसे इसकी अच्छी तरह मिक्सिंग करूंगी बिस्मिल्ला इरख्मानी रहीं सारे कबाब मैंने बना लिए तो आप अपनी मर्जी के मुदाबिक बड़े चोटे कर सकते हैं कबाब जैसे भी आपको साइस पसांद है आप ऐसे बना ले तो देखिए लो कि इतनी अच्छी लाग दिया इसलिए हरे बड़े रेशादार कबाब मैं तो चलिए इसे हम फ्राइ करते हैं इदर मैंने एक एक ले लिया है साथी हजबे जोट मैं डालूंगे इसमें साल्ट साथी मैं इसमें थोड़ी सी मिर्चेहन डाल देंगे और इसे मैं करूंगी मिक्स हस्बे जोट मैं आयल डालूंगी आपने अगर फ्राइड स्पैन में बनाना है तो आप उसमें बना सकते हैं मैं इधर तवे पे बना रही मुझे इसमें बनाना अच्छा लगता है क्वाब की साईचें करेंगे इसमें बनाना अच्छा प्राइड करेंगे इसमें आपनाना रही मुझें आप ये कबाब बनाएं अर्शूर ट्राइब करें एक जया अगर ये कबाब के रचके के य। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जुरूर किया करें, कुमेंटरी किया करें, वीडियो भी आप सारी देखा करें, ताके आपको step by step सारी tips and tricks का पता चाल सकें, तो अगर आप skip कर देंगे, वीडियो तो फिर आपको पता नहीं चलेगा, तो माशाला सुभानाला कलर आचुका है, तो अब मैं एक लेट लेती हूं और उस पे उतारते जाती हूं, बिसमिल्ला रह्माले रहें, माशाला कला कितना अच्छा है, तो देख सकते हैं कितने हूपसूरत लगनी है कबाब, तो चलिए, अब इसकी में आपको final look दिखाते हूं, यह रही हमारे कबाबों के final look, उमीद करते हूं, आज की simple सी और मज़ेदार recipe बहुत ही पसानता आएगी, आज मैंने बनाए हैं, रेशादार हरे बरे कबाब, जो के खाने में बहुत ही tasty और different जाएका है इसका, तो जरूर ट्राइ करने हैं आपने, तो चलिए, आज की recipe अच्छी लगती है, तो प्लीज comments करें, like करें, share करें, तो चलें, कल तक के लिए इजाज़त दें, दौा में मुझे याद रखी, अबाद रखें, कल मुलाकात होगी, इसी के साथ मैं इजाज़त चाहती हूं